ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोहिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा मोहिनी स्वरूप में की जाती है, क्योंकि पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मोहिनी भगवान श्री हरि विष्णु का ही अवतार थी और समुद्र मंथन के दौरान जब समुद्र से अमृत कलश निकला तो इस बात को लेकर विवाद हुआ कि राक्षसों और देवताओं के बीच अमृत का कलश कौन लेगा। सभी देवी देवताओं ने भगवान विष्णु से सहायता मांगी और तब अमृत के कलश से राक्षसों का ध्यान भटकाने के लिए मोहिनी नामक एक सुंदर स्त्री के रूप में भगवान श्री हरि विष्णु प्रकट हुए और उनकी सहायता से सभी देवी देवताओं ने अमृत का सेवन किया। ये शुभ दिन वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी का दिन था, इसलिए इस दिन को मोहिनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है और इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के मोहिनी स्वरूप की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। शास्त्रों के अनुसार मोहिनी एकादशी को बहुत ही श्रेष्ठ व्रत माना गया है। किसी भी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए अगर आप आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के मोहिनी स्वरूप की पूजा आराधना करते हैं तो निश्चित ही आपकी वो कामना जो है वो पूर्ण होती है। समस्त प्रकार के पापों का नाश हो जाता है मोहिनी एकादशी का व्रत धारण करने से और समस्त प्रकार की इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं, समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है, भगवान श्री हरि विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है और मरणोपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है, वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। अगर आप मोहिनी एकादशी का व्रत धारण करके विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अर्चना करते हैं। और जो भक्त किसी भी कारणवश इस एकादशी का व्रत नहीं कर पाते हैं, उन्हें भी मोहिनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना जरूर करनी चाहिए। आज के दिन विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु का अगर आप पूजन करते हैं तो इतने मात्र से ही आपके मन की जो कामना है वो पूर्ण होती है और भगवान श्री हरि विष्णु की असीम कृपा आपको प्राप्त होती है। लेकिन अगर आप एकादशी का व्रत नहीं करते हैं तो भी आज के दिन आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए, जैसे कि आज आपको लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। आज चावल का त्याग कर देना चाहिए, क्योंकि एकादशी के दिन चावल वर्जित माना गया है शास्त्रों के अनुसार। तो अगर आप इन नियमों का पालन करते हुए भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करते हैं तो निश्चित ही आपके जीवन की जो भी कामना है वो पूर्ण होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे मोहिनी एकादशी कहा जाता है, कब है और एकादशी की तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी, व्रत हमें किस दिन धारण करना है, पारण का यानी व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या होगा और इसके अलावा इस व्रत का महत्व क्या होता है, पूजा विधि क्या होगी, व्रत करना चाहते हैं तो व्रत के नियम क्या होते हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। आज हमें किस प्रकार से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन मंत्रों का जप करना चाहिए और कौन सी वस्तुएं उन्हें अर्पित करनी चाहिए जिससे कि इस व्रत का हमें संपूर्ण फल प्राप्त हो। और अगर आप किसी भी मनोकामना से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना कर रहे हैं, व्रत कर रहे हैं, तो वो आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो, इसके लिए आज क्या विशेष करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि मोहिनी एकादशी का व्रत साल 2022 में कब रखा जाएगा, तिथि कब प्रारंभ होगी और कब समाप्त होगी। देखिए, मोहिनी एकादशी की जो तिथि है वो प्रारंभ हो रही है 11 मई की शाम को सात बजकर इकतीस मिनट पर और एकादशी की तिथि समाप्त होगी 12 मई की शाम को छह बजकर इक्यावन मिनट पर। तो व्रत हमें कब धारण करना है? दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार एकादशी का व्रत हमेशा सूर्योदयकालीन तिथि में ही धारण करना चाहिए। तो इस बार सूर्योदयकालीन तिथि हमें प्राप्त हो रही है 12 मई को, यानी गुरुवार के दिन। तो मोहिनी एकादशी का व्रत धारण किया जाएगा 12 मई गुरुवार के दिन। और इस बार का जो व्रत होगा बहुत ही श्रेष्ठ व्रत होगा, क्योंकि गुरुवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है और एकादशी की तिथि भी भगवान श्री हरि विष्णु को ही समर्पित होती है। तो ऐसे में आज के दिन अगर हम व्रत धारण करके भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करते हैं तो इस व्रत का हमें दुगना फल प्राप्त होता है। तो बहुत श्रेष्ठ है इस बार मोहिनी एकादशी का व्रत। विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना जरूर करिए अगर आप व्रत नहीं कर पाते हैं तो। और एकादशी के व्रत में पारण के समय का यानी व्रत खोलने के समय का विशेष महत्व होता है। तो पारण हमें कब करना है? दोस्तों, एकादशी व्रत का पारण हमेशा द्वादशी तिथि में ही किया जाता है। तो द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 12 मई की शाम को छह बजकर बावन मिनट पर और समाप्त हो रही है 13 मई की शाम को पाँच बजकर बयालीस मिनट पर। तो मोहिनी एकादशी व्रत के पारण का शुभ मुहूर्त है 13 मई को सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट से आठ बजकर चौदह मिनट तक। और पारण करने की यानी व्रत खोलने की जो कुल अवधि है दो घंटे बयालीस मिनट की है। तो इसी शुभ मुहूर्त में हमें पारण कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आप इस शुभ मुहूर्त में पारण किसी भी कारणवश नहीं कर पाते हैं तो ऐसे में द्वादशी तिथि शाम तक है तो आप पारण शाम तक कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें कि एकादशी व्रत का जो पारण होता है दोपहर में नहीं करना चाहिए। तो आप सुबह 11 बजे तक पारण कर लीजिए। और अगर आप इस समय तक भी किसी कारणवश व्रत नहीं खोल पाते हैं, पारण नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में आप दोपहर में दो बजे के बाद पारण कर सकते हैं। द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले पारण जरूर कर लीजिए, व्रत जरूर खोल लीजिए, ये बहुत आवश्यक होता है। क्योंकि शास्त्रों के अनुसार अगर हम एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने के बाद करते हैं तो इसे पाप के समान माना गया है। तो इस बात का ध्यान हमें अवश्य रखना चाहिए। और अब जानते हैं कि अगर आप मोहिनी एकादशी का व्रत धारण करना चाहते हैं तो व्रत के नियम क्या होते हैं और पूजा विधि क्या होती है। देखिए, अगर आप मोहिनी एकादशी का व्रत धारण करना चाहते हैं तो ऐसे में आपको दशमी तिथि के दिन सात्विक भोजन लेना चाहिए, शाम को सूर्यास्त के बाद अन्न का सेवन नहीं करना है और रात्रि में भूमि पर शयन करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है।
और पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठ जाइए, स्नान इत्यादि करने के बाद सर्वप्रथम भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए और उसके बाद अपने घर के मंदिर में आकर भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए। भगवान श्री हरि विष्णु के सामने शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके विधि विधान से उनकी पूजा आराधना करें। जैसे कि अगर आपके पास विग्रह है भगवान श्री हरि विष्णु का, शालिग्राम हो या फिर लड्डू गोपाल जी हो, भगवान श्री हरि विष्णु का कोई भी स्वरूप हो तो उनका अभिषेक जरूर करना चाहिए। जैसे कि पंचामृत से या कच्चे दूध से, गंगा जल या शुद्ध जल से भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक करें, उन्हें पीले वस्त्र अर्पित करें, पीले पुष्पों से उनका पूजन कीजिए और उसके बाद पीले फल उन्हें अर्पित करें। मोहिनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु को पंचामृत का भोग लगाने से मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर ये पांचों चीजें मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है और इस पंचामृत में तुलसी दल अवश्य होना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप भगवान श्री हरि विष्णु को भोग अर्पित करते हैं तो आपके मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु को पंचामृत बहुत प्रिय है। अगर आप पंचामृत से उनका अभिषेक करते हैं, उन्हें भोग लगाते हैं तो बहुत प्रसन्न होते हैं वो। तो इसी प्रकार से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए। और अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं एकादशी का, तो ऐसे में आप अपने दाहिने हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आप मोहिनी एकादशी का व्रत धारण कर रहे हैं। और अगर आप किसी विशेष मनोकामना से इस व्रत को धारण कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना भी भगवान श्री हरि विष्णु के सामने कहिए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो। व्रत में, पूजा पाठ में जाने अनजाने कोई भी भूल चूक हो जाती है तो इसके लिए क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। इसके बाद आपका व्रत प्रारंभ हो जाता है। आप चाहे तो निर्जल या फलाहार किसी भी प्रकार से व्रत धारण कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से भक्त इस व्रत को निर्जल भी धारण करते हैं। लेकिन अगर आप निर्जल नहीं रह पाते हैं तो फलों के द्वारा यानी कि फल, जूस, दूध इत्यादि लेकर इस व्रत के नियम का पालन कर सकते हैं। शाम के समय फिर से आपको भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, उनके मंत्रों का जप करना चाहिए। आज ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करने से मन की सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। भगवत गीता का पाठ आज जो भी भक्त भगवान श्री हरि विष्णु के सामने शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके और पढ़ते हैं, श्रद्धा भाव से इसका पाठ करते हैं, तो उनके जीवन के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, उनके पितरों को भी मोक्ष की प्राप्ति होती है और उन्हें भी समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। मोहिनी एकादशी के दिन गजेंद्र मोक्ष का पाठ अगर आप भगवान श्री हरि विष्णु के समक्ष करते हैं तो इससे आपको समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है। और जो भक्त आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की संयुक्त पूजा करके श्री सूक्त और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करते हैं, उनके जीवन में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है, अपार धन संपदा बनी रहती है, समस्त प्रकार के सुख ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और मन चाही कामना भी पूर्ण होती है। तो आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी श्रद्धा के अनुसार और समय के अनुसार आप किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं।
और एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि में किया जाता है तो प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान इत्यादि करने के बाद भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए और उसके बाद शुभ मुहूर्त में शुद्ध और सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए। लेकिन शास्त्रों के अनुसार अपने भोजन करने से पहले आप किसी ब्राह्मण को अपने घर बुलाकर भोजन कराएं, उसके बाद ही स्वयं भोजन करें। और अगर ऐसा संभव न हो तो किसी ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री निकाल दीजिए, जैसे कि कम से कम एक व्यक्ति के भोजन की सामग्री का दान करना चाहिए, जैसे कि आटा, दाल, सब्जी, चावल, फल, जो भी आप दान करते हैं कम से कम एक व्यक्ति का भोजन हो जाए इतना दान अवश्य करना चाहिए। और आप चाहें तो इससे अधिक भी दान कर सकते हैं, क्योंकि दान तो हमेशा अपनी शक्ति, सामर्थ्य और अपनी इच्छा के अनुसार ही किया जाता है। लेकिन जब आप दान कर रहे हैं तो उसमें दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे, कुछ रुपए अवश्य होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। तो व्रत खोलने से पहले आप दान की सामग्री निकाल कर रख दीजिए, उसके बाद शुभ मुहूर्त में पारण कर सकते हैं। और बाद में भी आप चाहें तो ये दान की सामग्री किसी ब्राह्मण के यहाँ या फिर किसी पुजारी को, किसी धर्म स्थान में, किसी मंदिर में दान कर सकते हैं। एकादशी का दान हमेशा किसी ब्राह्मण को ही किया जाता है, इस बात का ध्यान रखिए। लेकिन इसके अलावा चाहें तो आप किसी ज़रूरतमंद को, किसी गरीब को, किसी भी असहाय व्यक्ति की मदद कर सकते हैं, उन्हें भी दान कर सकते हैं। लेकिन ये दान जो अपने पारण से पहले आप निकालते हैं ये किसी ब्राह्मण को ही देंगे, इस बात का ध्यान अवश्य रखिए। तो दसवीं तिथि से लेकर द्वादशी तक के ये नियम होते हैं, जो एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें इस बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लेंगे तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।